दोस्तों हम आपको लगातार बताते आये हैं कि सुशान्त और अंकिता में कितना गहरा रिष्टा बन चुका था और 6 साल तक वो रिलेशनशिप में रहे थे और उन्होंने ये रिष्टा कभी किसी से छपाया भी नहीं आपको बता दे कि इसी दोरान सुशान्त अंकिता एक इवेंट पर साथ पहुँचे थे जहां सुशान्त ने खुलकर अंकिता के लिए अपनी पीलिंग्स एक्सप्रेस की थी उन्होंने कहा था कि वो अंकिता से बहुत प्यार करते हैं अंकिता बहुत प्यारी लड़की है और उनका बहुत खयाल रखती है तो वो अंकिता को लेकर कई बार बहुत इंसिक्यूर भी हो जाते है उन्होंने कहा था कि वो कोई चांस नहीं लेना चाहते और अंकिता को हमेशा के लिए अपना बना लेना चाहते है और इसलिए ही उन्होंने अंकिता के साथ अपनी शादी की भी बात रखी थी कि वो जल्द से जल्द अंकिता से शादी कर उनके साथ अपना घर बसाना चाहते हैं इतना ही नहीं अंकिता के बारे में बात करते करते वो कापी भावुक से हो गए थे मानों कहना चाह रहा हैं कि वो बहुत ज्यादा खुश नसीब हैं कि अंकिता उनकी जिन्दगी में है और अपनी पीलिंग्स बया करते करते उन्होंने कहा था कि वो अंकिता को कभी नहीं खोना चाहते क्योंकि वो अंकिता के बिना नहीं रह सकते शायद सची कहा था उन्होंने दोस्तों वो अंकिता की बिना नहीं रह पाए जेस्टिस पर सुशान के लिए इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूले हर अपडेट के लिए बने रहे हमार रज़त क्योंकि आप हैं तो हम हैं